पटना में तीन कैदी झंडू बाम के सहारे पुलिस की गिरफ्त से भाग गए हैं। अब झंडू बाम इतना खतरनाक हथियार बन गया है कि इनके सहारे अपराधी पुलिस की कस्टडी से फरार हो जा रहे हैं। सुनकर भले आपको ताज्जुब हो रहा होगा, लेकिन यह असल घटना है। पटना में बिहार पुलिस के एक सिपाही को उनके आंखों में झंडू बाम लगाकर तीन कैदी भाग गए हैं। पुलिस इन कैदियों को साथ में लेकर कोर्ट जा रही थी। इन तीनों की पेशी होनी थी और ये कैदी कोर्ट पहुंचे, पुलिस इनको कोर्ट ले जा पाए उससे पहले ही ये तीनों कैदी फरार हो गए हैं। और इन्होंने फरार होने का तरीका इतना नायाब, इतना अनोखा ढूंढा है कि सुनकर विश्वास नहीं हो रहा है। जिस झंडू बाम का उपयोग आज तक सरदर्द को भगाने में हो रहा था, झंडू बाम का उपयोग लोग सरदर्द ठीक करने के लिए करते आ रहे थे, उसी झंडू बाम ने अब बिहार पुलिस के सिरदर्द को बढ़ा दिया है। झंडू बाम इतना बड़ा हथियार बन गया है कि उसके आगे पुलिस भी मात खा जा रही है और झंडू बाम के सहारे पुलिस को चकमा देकर अपराधी भाग जा रहे हैं। वैसे बिहार में ऐसी घटनाओं का आना कोई नई बात नहीं है। बिहार पुलिस एक से बढ़कर एक उनके कारनामे देखने को मिलते हैं। पिछली बार एक घटना सामने आई थी जिसमें कोर्ट के अंदर बम फट गया था और उस बम को बिहार पुलिस खुद लेकर अंदर गई थी। इस बम को पेशी के लिए लाया गया था, यानी उसको सबूत के तौर पर कोर्ट में पेश किया गया था और जो कुछ अपराधी पकड़े गए थे उनके पास से ये बम बरामद हुए थे और पुलिस इन बमों को सबूत के तौर पर कोर्ट में लेकर गई थी, लेकिन इनको पुलिस ने डिफ्यूज नहीं किया था और वो जिंदा बम सबूत के तौर पर कोर्ट में पेश करने चली गई थी। इन्हीं में से एक बम कोर्ट परिसर में फट गया और फिर से एक मामला सामने आया है जिसमें बिहार पुलिस की बड़ी लापरवाही दिख रही है, क्योंकि अपराधी झंडू बाम लगाकर पुलिस के गिरफ्त से भाग जा रहे हैं। अब यह पूरा मामला कहाँ का है, कैसे सब कुछ हुआ है, विस्तार से इसके बारे में हम वीडियो में आगे बात करेंगे। और उससे पहले नमस्कार, जनता जंक्शन देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। बिहार पुलिस के अनोखे कामों का जो नमूना सामने आता रहता है उसमें से अधिकतर पटना से आता है। पुलिस की लापरवाही से कोर्ट परिसर में जो बम फटने की घटना हुई थी वो भी पटना का था और पटना पुलिस जिंदा बम कोर्ट में लेकर पेश करने चली गई थी और कोर्ट परिसर में सबके सामने वो बम फट गया था। और अभी जो झंडू बम लगाकर पुलिस के गिरफ्त से जो कैदी भागने का जो मामला हमने सामने आया है ये भी पटना का ही है। पटना के फुलवारी शरीफ जेल में ये तीनों कैदी बंद थे और बम वाले कांड की तरह इन तीनों कैदियों को पुलिस पेशी के लिए कोर्ट ले जा रही थी। फुलवारी शरीफ जेल से पुलिस इन कैदियों को लेकर कोर्ट में पेशी के लिए चलती है। इन सारे कैदियों को पटना सिविल कोर्ट में पेश करना था। पुलिस इन कैदियों को लेकर चलती है तो रास्ते में पुलिस का जो वैन था, जो गाड़ी था, वो जाम में फंस जाती है। पुलिस की गाड़ी कोर्ट से कुछ दूर पहले जाम में जब फंस गई, पुलिस जब अशोक राजपथ में थी तो बीएन कॉलेज के सामने जाम लगा हुआ था, यहीं पर जाम में पुलिस की वैन फंस जाती है। पुलिस ने खुद बताया कि यहाँ पर बाइक और ई रिक्शा वाले आपस में लड़ रहे थे, उनकी लड़ाई चल रही थी और उनके लड़ाई के कारण सड़क पर जाम लगा हुआ था। इसी जाम में पुलिस की गाड़ी रुकती है। कुछ देर इंतजार करने के बाद दो पुलिस वाले गाड़ी से उतरकर जाम को छुड़ाने जाते हैं और यहीं पर कैदियों को मौका मिल जाता है, क्योंकि पुलिस फुलवारी शरीफ जेल से तैंतालीस कैदियों को लेकर एक वैन में भरकर चली थी। इस वैन में मात्र पाँच पुलिस वाले थे। तैंतालीस कैदियों को देखरेख की जिम्मेदारी मात्र पाँच पुलिसकर्मियों पर थी और इनमें से दो पुलिस वाले जब उतरकर बाहर चले जाते हैं तो इतने में ही तीन कैदियों को मौका मिल जाता है। एक कैदी तुरंत उनके साथ जो सिपाही थे, जिनका नाम उमेश बिंद है, उनकी आंखों में झंडू बाम लगा देता है। अब आंखों में झंडू बाम लगने से सिपाही साहब की आंखें जलने लगती है और इसी बीच में उनको धक्का मारकर तीन कैदी भाग गए। जानकारी मिल रही है कि सिपाही उमेश बिंद का हाथ भी टूट गया है। बहरहाल जो तीन कैदी भागे उसमें से दो कैदी आर्म्स एक्ट के मामले में फुलवारी जेल में बंद थे, यानी उनके पास से अवैध हथियार बरामद किया गया था, इसीलिए उनको पुलिस ने गिरफ्तार किया था। इन दो कैदियों के साथ एक और कैदी सिपाही को धक्का देकर पुलिस के वैन से निकलता है और वहां पर एक कॉन्वेंट स्कूल की चार दीवारी थी, जो स्कूल की बाउंड्री वॉल थी, उसको कूद कर ये कैदी भाग जाते हैं। उसके बाद जब कैदियों के फरार होने की सूचना पुलिस को मिली तो तुरंत वहां पर पीर बहोर थाना की पुलिस पहुंची, वहां पर डीएसपी साहब पहुंचे। तीन कैदी जो फरार हुए हैं उसमें से दो का नाम सोनू कुमार है और एक का नाम नीरज चौधरी है, यानी एक नीरज और दो सोनू पुलिस के गिरफ्त से फरार हो गए हैं। फिलहाल पुलिस इस मामले में अपनी लापरवाही स्वीकार कर रही है। उन्होंने बताया कि पुलिस प्रोटेक्शन कम था, मात्र पाँच लोग थे, तो उनको बस से नहीं उतरना चाहिए था। फिलहाल पुलिस जांच कर रही है और देखना है ये अपराधी कब तक पकड़े जाते हैं। बाकी आप इस घटना के ऊपर क्या कहना चाहते हैं, कमेंट करके हमें अपनी राय बता सकते हैं। Janta Junction देख रहे थे आप, बहुत बहुत धन्यवाद।